आईए दोस्तो इस वीडियो से सीखते हैं रिजियूम कैसे बनाएं दोस्तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक MS Word की फाइल मिलेगी जिसे आप डाउनलोड कर लें जो रिजियूम के सेंपल है जिसमें आप एडिट करके अपना रिजियूम तयार कर सकते हैं रिजियूम के बहुत से फॉर्मेट होते हैं उनमें से एक फॉर्मेट में आपके लिए लाया हूँ जो इस वीडियो की description में आपको मिलेगा आप इसे download कर लीजिए और इसमें editing कैसे करना है जब आप download करके इसे open करेंगे तो बिल्कुल जैसा आपको screen पर दिख रहा इस तरह से दिखेगा इसमें क्या है सबसे पहले resume में आपको अपने बारे में detail डालनी है तो यहाँ पर लिखा है xxx कुमार यानि यहाँ पर आप अपना name डाल दीजे यहाँ जो highlighted है यहाँ पर आपने अपना name enter कर देना है इसे delete करके इस तरह से यहाँ पर आप नाम enter करेंगे जैसे मैं यहाँ पर xyz इसमें आप फॉस्ट लेक्टर कैपिटल कर दीजिए xyz space देके यह एक लड़की का हम रिजम बना रहे है xyz देवी देवी है कुमारी है जो भी है आप लास्ट नेम यहाँ डाल दीजे एड्रेस में देखिए अगर आप city में रहते हैं तो आप क्या करिए एड्रेस जो आपका होगा वह आपको पता रहता है जैसे मैंने यह लिखा है house number 999 upon 9 फिर xxx road मंडी मंडी का एड्रेस पर हम इसको बना रहे हैं तो आप किसी भी शहर अपने शहर अपने प्लेस अपने नगर का अपना नाम लिखे अगर आप विलेज से बिलोंग करते हैं त सच और सच पोस्ट ऑफिस एक्सवाइजट तैस्सील डाल दिया यहां पर तैस्सील डालने के बाद डिस्टिक कर दिया और फिर स्टेट आगे पीन कोड जरूर डाल दें यहां पर जो रैड्र गलर के लाइन से वह बता रहे हैं कि यह गलत है यह इसकारण इसको इसके बाद अपना फोन नमबर डाल दीजिए जैसे मैंने यहां पर अपना फोन नमबर डाल देंगे फिर इमेल आइडी जरूर डालें इमेल आईडी बहुत जरूरी है आज की डेट में जब डिजिटल इंडिया की तरफ भारत बढ़ रहा है तो आपको जो भी आपका पत प्रचार होना वह मेल से होना तो आप यहां पर अपनी मेल आईडी जो वर्किंग मेल आईडी उसे टेस्ट कर लिजेए उसे यहां पर एंटर कर दीजेगा उसके बाद केरियर ऑब्जेक्टिव जो रहता है दोस्तो यह आपके पास अगर अच्छा कोई ऑब्जेक्टिव ह अगर आपको देखे पहले इसे में आपको अपनी डेटेल डाली है उसके बाद ऑब्जेक्टिव है थार्ड जो पार्ट आता एजूकेशनल क्वालिफिकेशन्स यहाँ पर टेंथ सबने किया होता है तो आपने जिस भी बोर्ड इनुवस्टि से किया उसका आप आगे एंटर कर दीजिए एड्रेस डाल दीजिए यहाँ पर हम डाल रहे हैं जैसे एच्पी बोर्ड धरमशाला दूसरा फिर प्लस टू का डिटेल डालनी है उसके बाद अ आगे इनुवस्टि का नाम जरू डाल दीजिए यह इंपोर्टेंट हो जाता है उसके बाद अगर आपने मास्टर डिगरी किया तो आप वह एंटर कर दीजिए अधरबाईजी से आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं आप भी कॉम तक हैं या प्लस टू तक हैं प्लस टू के आप कोई डिप्लोमा किया हो किसी तरह का तो आप वहां इंटर कर दीजिए पोस्ट के जो डिप्लोमा है या आपने बीएड करके रखा है तो आप यहां पर इंटर कर दीजिए इनुवस्टि का नाम साथ में डाल दीएंगे नेक्स्ट उसके बाद आपको अधर कॉलिविकेशन आपने जैसे कूई टेक्ट पास किया है आप ने कोई या और टेस्ट आपने कौलिफाइ करके रखें तो उनका डिटेल आप डाल सकते हैं यहां पर मैं जस्ट टेट के वरे में बता रहा हूं तो आप वो अपने एकॉर्डिंग उस डिटेल को अपने सड़ विकेट से एंटार कर दीजिए इसमें क्या होगा कि आपने कहां से पास किया कब पास किया यह भी आप मेंशन करना चाहें तो कर सकते हैं बिल् से टेस्ट के जाएगा आपकी प्रतिवाती तो आपने संब देना जैसा एक स्पीरिंस कैसे लिखेंगे फोड़ा से एकिसे एंपल यहां पर आपको उस औरगेनाईजेशन का उस फॉर्म का उस बील् काम किया होगा किसी शॉप में काम किया होगा जहां भी काम किया उस organization का नाम डाल देना है जैसे मैंने यहां पर अभी यह आपने यह जो dots है इनको हटा के आपने लिख देना x y z x y z hospital अगर hospital नहीं है तो school का नाम है तो school डाल दीजिए school का कोई नाम होगा as a आपने लिखना आप teacher थे accountant थे अगर accounts का आपका degree है तो accountants होंगे designation किस पद पर काम किया ख्लेरिकल का किया जो भी आपका designation रहा होगा आपने यहां पर उसे एंटर कर देना है उसके बाद at के आगे आता है police का नेम यानि यह जो organization थी जो x y school था उसका वो है कहां पर जैसे मंडी में है सुंदानावर में है देली में है लकनों में है यह तो स्टेट हो गई स्टेट के बाद आपको प्रॉपर वो प्लेस बताना है सिटी नेम यहां डाल देना है तो यहां पर हम विख रहे हैं मंडी तो इस तरह से आप वर्क एक्स्पिरियंस एंटर कर दीजिए अब दूसरा यहां पर मैंने तीन एक्स्पिरियंस की सेंपल दी है 20 मांथ एक्स्पिरियंस एज कमर्श फेकल्टी इन आगे वो स्कूल का नाम डाल सकते हैं विख ज मन्थ एक्सिक्स्पिराइंस और कांटिंग सॉफट्वर तीचर इन और इसके अलावाए जो भी आपका एक्समिस होगा आपके पास एक्सपिरियंस सर्टिफिकेट बना होगा उसके को अप These से लें सिथा माऔन इसलिए काम करना चाहरे हैं, जहां की mother tongue कोई दूसरी है, तो इसके लिए आप की communication कैसा होगा, किस तरह से आप लोगों से बात करेंगे, इसके लिए language important हो जाती है, तो आप पहले priority उन languages को दीजिए, जिनमें आप comfortable हो, जिनमें आप skilled हो, उसके बाद आप other languages जैसे पंजाबी आप समझत जाते हो, तो वो भी लिख दीजिए, अगर आप उर्दू जानते हो, तो वो भी लिख लीजिए, जैसे other language आपने add करने हैं, तो इसको select किया, या आपने या cursor रखा, enter कर दिया, तो आपने आप bullets बन जाएंगे, नहीं चाहिए, तो backspace कर दिया, और backspace से हम डिलीट कर देते ह strength, इसको हम अगले पर ले लेते हैं, strength होता है कि आप में क्या ऐसी खासियत हैं, जो जिसका कारण आपको job दी जाए, तो पहली बात, I always try to learn new things, यह आप सेम रख सकते हैं, as it is, highly energetic हैं, आप बड़े सुस्त नहीं रहते, loyal to organization, strong in communication skill, यह आपकी strength हो गई, hobbies, listening music, सब का होता है, औ और interacting with new people, आपकी कोई और है, जैसे आप कोई game खेलते हो, तो आप enter करके यहाँ पे उस game को डाल सकते हैं, इस तरह से उसको enter कर दिया, personal detail में आपको अपने बारे में कहना है, जैसे name लिखा आगे xyz, डेवी, I CK according हम करें, तो फिर date of birth में आपको लिखना है dd, यानि day, जो तारीक है, mm यानि month, yy यानि year, तो ये भी आपको change करना है, ये भी आपको change करना है, फिर अगर आप married हैं, और आप female हैं, तो आपको husband का नाम लिखना है, अगर आप boys का resume बना रहे हैं, तो husband का name, यानि married हैं, फिर भी आप wife का name नहीं लिखेंगे, उसकी आफशकता नहीं है, तो ये आप, ये depend करेगा आपे, ये पूरा का पूरा column कि आप female हैं या male हैं, उस पर depend करना है, male हैं तो इसको हटा दीजेगा, अगर आप female हैं, तो आप को husband name लिखना है, बाकि gender लिखना है, male, female में, ये आप depend करेगा, आप किसका resume बना रहे हो, फिर single हैं तो आप unmarried कर nationality, Indian, religion, Hindu, Sikh, Muslim, जो भी आपका Jain है, या फार्सी हैं वो लिख दीजे, और यहाँ पर आपने date, date कि कुछ भी change नहीं करना है, यहाँ पर आपने name change करना है, तो अगर आप resume बना रहे हो, और resume में आप नहीं जानते कि resume कैसे तयार किया जाता, तो ये वाला sample आपको description में मिल ज पर ले, आपको changes जो करना है, जो मैं आपके लिए yellow color में highlight कर देता हूँ, अगर आपके पास experience है, तो experience में इस तरह से होगा, बाकि यहाँ पर आपको अपनी degree qualification डालनी है, यहाँ पर address के according आपको डालना है, क्यूंकि यह जो भी address होगा, यह आपका होगा, इसको भी मैं highlight कर द है, यह जो highlighted है, यह सारा आपको change करना है, नेम भी आपको change करना है, यह भी आपको change करना है, बाकि starting के जो heading है, वो same रहेंगी, यहाँ पर आपको पूरा qualification, आपकी almost 10th होगी, प्लस 2 होगी, उसके बाद आपको क्या है, उसको आप change कर सकते हैं, और यहाँ पर आपने board university के बा लगा देना है, और जहाँ भी the color दिख रहा है, उसके प्रिंट आउट करके आप जरूर जॉब रापत कर सकते हैं, इसमें एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पर बैए छोटा सा एरिया आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपने picture लगा देनी है, आपने जब प्रिंट कि उसके बाद पिक्चर आपने एड कर देनी है यहां पर आपने फोटो लगा देना है और आपका रिजिम तयार है इसके अलाब आपके पास अधर कोई बिल्कुल अधर ही कोई क्वालिफिकेशन है डिटेल है तो आप डाल सकते हैं जो जो चीजे चाहिए उनको आप रखेग और अच्छी जो प्राफ़त कर सके हैं धन्यवादि